हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रीना, Rina atharva channel पे आप सबको बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। पेरेंट्स, आज मैं कुछ इंपॉर्टेंट बात Virtual autism के ऊपर बताऊंगी। एक Virtual autism बच्चा कितना जल्दी ठीक हो सकता है, कितना टाइम लगता है, कितना एक्टिविटी करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये एक पेरेंट्स का नॉलेज है, ये मेरा नॉलेज नहीं है। क्योंकि अथर्वा Virtual autism था नहीं, अथर्वा क्लासिक Autism था, जन्म जन्म से ही अथर्वा की Autism था। तो Virtual autism के ऊपर उतना मुझे कॉन्फिडेंस नहीं था कि एक Virtual autism कितना जल्दी ठीक हो सकता है, लेकिन एक पेरेंट्स का कॉन्फिडेंस मुझे और भी ज़्यादा मतलब इम्प्रेस कर दिया और, और भी, और भी मेरे अंदर कॉन्फिडेंस डाल दिया जो एक Virtual autism एक डेढ़ साल में ठीक हो सकता है, लेकिन उसके लिए काम करने की ज़रूरत पड़ता है। तो एक पेरेंट्स मेरे साथ मिलने के लिए आया था, ये दो दिन पहले की बात है। वो पेरेंट्स आसाम में रहता है। तो एक दिन जब उनका बच्चा दो साल मतलब उम्र था, तब उनको बच्चे को ऐसे ही कुछ सिम्टम था, तो उन्होंने डॉक्टर के पास लेके गए और असेसमेंट हुआ। उन्होंने बोला, और लॉकडाउन के टाइम काफ़ी मतलब उन, उन्होंने उनके बच्चे को फ़ोन दिखाया, तो बोला इतना ज़्यादा छः सात घंटा फ़ोन दिखाया। तो उसके बाद उनका बच्चा, पहले उनका बच्चा बोलता था, मतलब टाटा बाय बाय दादा मामा पापा वन वर्ड था उनके बच्चों में, और आई कांटेक्ट भी था, और कुछ बात बोलने से वो समझता भी था। तो उसके बाद तो जब ज़्यादा टाइम फ़ोन देने लगा तो उसके बच्चे को, तो फिर एकदम से उनको बच्चा मतलब धीरे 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 लॉकडाउन के टाइम, ये लॉकडाउन के टाइम ही ये सारा प्रॉब्लम बच्चों के अंदर ज़्यादा आ गया Virtual autism की। जिन बच्चों का Virtual autism हो उन पेरेंट्स से जो मेरा कांटेक्ट होता है तब उन्होंने बताता है जो लॉकडाउन के टाइम बहुत ज़्यादा टाइम फ़ोन दिया और उसका पहले हमारा बच्चा बिल्कुल परफेक्ट था। तो क्योंकि हमारी बच्चे तो जन्म से ही है, इसलिए हमें फ़ोन का कोई कनेक्शन अथर्वा के साथ था ही नहीं, तो जन्म से ही है। और अथर्वा जब तीन महीना उम्र था तब भी मुझे पता लगा था अथर्वा में कोई प्रॉब्लम है, लेकिन ये नहीं पता था अथर्वा Autism है। कुछ लगता था जे पता नहीं मेरे बच्चे टेढ़ा करके क्यों देखता है, तीन महीना उम्र से टेढ़ा करके देखता था और कभी आई कांटेक्ट नहीं देता था। तो उस टाइम से मुझे आइडिया हुआ था कुछ दिक्कत है मेरे बच्चों में। तो हम सोचते थे शायद उसके ऊपर कोई ऊपरी भूत ऊत इस टाइप का या कुछ हुआ, इस टाइप का हमने सोचता था, ये नहीं सोचता था मतलब अथर्वा Autism है। तो Autism के बारे में कोई वो नहीं था। लेकिन वो जो पेरेंट्स है उसका बच्चा Virtual autism है, उन्होंने बताया, ये मेरा कहना नहीं है, वो पेरेंट्स का कहना है। तो मैंने वो पेरेंट्स को बोला था जे आप वीडियो में आ सकते हो, तो उन्होंने बोला नहीं मैं वीडियो में नहीं आ सकती हूँ क्योंकि फैमिली वाले को पता नहीं है, सिर्फ हस्बैंड और वाइफ दोनों को पता है, वो पूरा दुनिया वालों के सामने नहीं बताना चाहता है उनके बच्चों में Virtual autism है।
या Autism का प्रॉब्लम था। मतलब वो उसका थिंकिंग ऐसे है, वो सोचता है अगर मैं बता दूंगी सबको तो हमारे बच्चे को टैग लग जाएगा जी हमारा बच्चा Autism था। तो हर एक का अपना अपना पर्सनल वो होता है, मतलब सोच होता है। तो मैंने उसको ज़बरदस्ती नहीं, नहीं किया। उन्होंने फिर मुझे ईमेल किया दिल्ली आने से पहले असेसमेंट कराने के लिए, वो दिल्ली आना था उनको, तो मुझे ईमेल किया, फिर मैंने रिप्लाई किया। उसके बाद मेरे साथ फ़ोन नंबर पे कांटेक्ट हुआ। ऐसे ईमेल करके कम से कम एक डेढ़ हज़ार पेरेंट्स के साथ मेरा कांटेक्ट है व्हाट्सएप में। व्हाट्सएप में मेरा कोई ग्रुप नहीं है, ऐसे ही कांटेक्ट करता रहता है, पेरेंट्स लोग मैसेज करता है, जब मुझे टाइम मिलता है मैं रिप्लाई देती हूँ। और रिप्लाई देने में थोड़ा लेट हो जाता है, एक दिन दो दिन तीन दिन भी कभी कभी हो जाता है, क्योंकि मेरे पास टाइम का कमी होता है। तो उन पेरेंट्स ने मुझे बोला हम दिल्ली आ रहा है दीदी, आपसे मिलना चाहता है, और मेरे बच्चों में Autism का प्रॉब्लम था, Virtual autism था, आपका आ, वो देख के, वीडियो देख के मेरा बच्चे को एक्टिविटी करके मेरा बच्चा काफ़ी इम्प्रूवमेंट कर लिया, मेरे बच्चों के अंदर अभी लगता है कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। तो उन्होंने असेसमेंट के बाद जब मेरे साथ कांटेक्ट किया, मैंने बोला ठीक है। और मैं जहाँ पर रहती हूँ बहुत ही गंदा एरिया है और गोली रास्ता इतना गंदा है, इतना कीचड़ है, मतलब वहाँ पर किसी को अगर ले आऊँगी, चार पांच पेरेंट मेरे घर में आया है तो उन लोग आके देखा जो मैं कैसे जगह में रहती हूँ। मैं मतलब उन लोग देख के बोला ऐसे जगह पे आप रह के अथर्वा को कैसे हैंडल करते हो। उन लोग भी बहुत दुखी हो गया मेरे ए, मतलब सिचुएशन देख के। तो सारे पेरेंट्स को इसलिए मैं अभी मैं घर नहीं बुलाती हूँ। कभी किसी को अगर अथर्वा की स्कूल टाइम में मिलना हो तो मैं अथर्वा की स्कूल के गेट के सामने ही बोल बुला लेती हूँ। तो अथर्वा एक बजे स्कूल का गेट से अंदर चला जाता है, तो उसका दस पंद्रह मिनट पहले मैं बुला लेती हूँ, क्योंकि सारे पेरेंट्स जो मेरे साथ मिलने के लिए आता है सबको इच्छा रहता है अथर्वा के साथ मिलने की। अथर्वा को भी उनको मन करता है, वीडियो में देखता है, रियल भी देखने का मन करता है। तो कम से कम ऐसे दस पंद्रह पेरेंट्स अथर्वा की स्कूल के सामने मेरे साथ मिला है। तो फिर उस पेरेंट्स को मैंने टाइम दिया था कि एक बजे से पहले आ जाओ तो अथर्वा के साथ मिल पाओगे, एक बज जाएगा तो अथर्वा स्कूल के अंदर चला जाएगा। तो उन लोग साढ़े बारह बजे से स्कूल के गेट के सामने वेट कर रहे थे। तो उनको तो आ, मैं मतलब इतना ध्यान से नहीं देखा और उतना जानती नहीं हूँ, लेकिन उन्होंने हमारा वीडियो देखता है तो मुझे देख के एकदम से पहचान लिया। तो मैं गेट के सामने से सामने जाके जब अथर्वा को लेके खड़ा हो गया तो एकदम से उन लोग आया है गाड़ी से उतर के और फिर आके मुझे पकड़ लिया, पकड़ के रोने लग गई। फिर मैंने एकदम से मतलब मैं शॉक हो गया जी क्यों रो रहा है। तो फिर उनका बच्चा उनका हस्बैंड की गोदी में था, फिर लेके आया, फिर बोल रहा है दीदी जे आपके वजह से आज हमें नया जीवन मिल गया, हमारा बच्चा बिल्कुल ठीक हो गया, हमारा बच्चे के असेसमेंट हो गया और डॉक्टर ने बोल दिया इसको Autism का कोई सिम्टम नहीं है, अभी उसका बच्चों में कोई दिक्कत नहीं है। तो बोला, जब उन्होंने बोला और रोया तो मुझे इतना खुशी हुआ, इतना अच्छा लगा। तो उसके बाद मैंने डिटेल्स उनसे पूछा है जे क्या प्रॉब्लम था, कब से हमारा वीडियो फॉलो कर रहा है। तो बोल रहा है डेढ़ साल से मेरा वीडियो फॉलो किया और जैसे जैसे मैं बोलती थी ना आठ दस घंटा काम करना है, तो वो आठ दस घंटा काम कराए और क्या क्या काम किया, घर पे हर चीज़ रियल ऑब्जेक्ट दिखाया, पिक्चर के साथ दिखाया, बाहर लेके जाके हर एक चीज़ दिखाया, मतलब दुनियादारी का हर एक चीज़ों के ऊपर उन्होंने काम किया और एक सेकेंड के लिए बच्चे को फ्री नहीं छोड़ा। तो फिर मैंने बोला आपको इतना आइडिया कहाँ से आया? बोल रहे आप जैसे जैसे बताया अथर्वा के साथ आप इतना काम किया, तो मैंने सोचा अगर आप भी माँ हो मैं भी माँ हूँ, अगर एक सीवियर बच्चे को आप इस लेवल पे ला सकते हो तो मेरा बच्चा तो पहले बोलता था, समझता था, आई कांटेक्ट था और नेम रिस्पॉन्स करता था, तो एकदम से मेरे बच्चे को ऐसे हो गया तो मैं क्यों नहीं कर सकती हूँ। तो वो पेरेंट्स हिम्मत लेके पूरा दिन अपना काम करते रही। तो जैसे मैंने बोल बोलती हूँ ना जे चार पाँच साल के अंदर अगर पाँच साल दबा के आप काम कराओगे तो फिर आपका लाइफ पूरा इजी हो जाएगा आपका बच्चे के साथ, उसके बाद काम करना बहुत इजी हो जाएगा और बहुत जल्दी आपका बच्चा सीख जाएगा और इतना मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। वो बातें उन्होंने फॉलो किया। तो ऐसे ही मेरे जैसे पूरा टाइम लगा दिया और जब जब जो एक्टिविटी मैं डालती रही वो अपना दिमाग लगा के ऐसे ऐसे एक्टिविटी करते रही। तो उसके बाद उसका बच्चा बिल्कुल परफेक्ट हो गया। अभी लैंग्वेज भी इम्प्रूवमेंट कर लिया और मेरा चैनल पे जितना लैंग्वेज स्पीच का वीडियो है वो भी देख लिया और बच्चे को नीट के हिसाब से काम कराया। जैसे जैसे जिस जिस एरिया में उसको बच्चे को प्रॉब्लम था उन्होंने जैसे बताया, मैंने तो काम नहीं किया और मैंने उनको जानती भी नहीं थी, वो मेरे साथ मतलब दिल्ली में आया, इसके लिए मेरे साथ मिलने का उनका बहुत इच्छा था, तो मुझे कांटेक्ट करके फिर मेरे साथ मिल लिया। तो मैंने उससे पूछा कब से देख रहे हो, बोल रहा है डेढ़ साल हो गया। तो एक दिन जब उनका बच्चे को असेसमेंट हुआ तो उनका मतलब वो रो रही थी, जैसे हर पेरेंट्स रोता है, नींद नहीं आता, इधर उधर इधर उधर करता है। तो एकदम से वो गूगल पे सर्च मारा, मतलब यूट्यूब में सर्च मारा, तो काफ़ी सारे वीडियो आया Autism के ऊपर। फिर एकदम से ऊपर खींचते खींचते मेरे वीडियो देख लिया, मेरे वीडियो देखा। तो देखने के बाद जब अथर्वा के और मेरा वीडियो देखा और मेरा बात सुना, उनको उन्होंने बोला जो मेरा बात सुन के उनके अंदर कॉन्फिडेंस आया, क्योंकि मैं कॉन्फिडेंस के साथ कहती हूँ, इसलिए काफ़ी पेरेंट्स मेरा बात सुन के ही उनको कॉन्फिडेंस मिल जाता है। तो जब मैंने बोला Autism मतलब ठीक हो सकता है अगर आप इतना देर तक काम कर सकते हो, इस टाइप का बात सुन के उन्होंने फिर मेरा पूरा रात, बोल रहा है पूरा रात कम से कम वो ट्वेंटी वीडियो देखा मेरे को, और पूरा रात सोया नहीं और पूरा वीडियो देखते रही, मतलब बीस वीडियो देखा। उसके बाद उसके अंदर इतना हिम्मत आया, सुबह उठ के वो मेरा वीडियो देख के फिर एक्टिविटी लिख के रखा और सुबह उठ के उस दिन के बाद से वो काम करना शुरू कर दिया। फिर डेढ़ साल के बाद फिर दिल्ली आके असेसमेंट किया, डॉक्टर ने बोल दिया उसके बच्चों में Autism की कोई सिम्टम नहीं है। तो अभी मैं कॉन्फिडेंस के साथ ये कह सकती हूँ, अगर किसी का बच्चा Virtual autism है और ज़्यादा दिक्कत नहीं है उनको बच्चों में, Virtual autism हर बच्चा नहीं होता है, कोई कोई बच्चा होता है पेरेंट्स सोचता है शायद एक दो घंटा फ़ोन देने से Virtual autism हो गया, ऐसे नहीं होता है। Virtual autism जो होता है उनका बच्चे को पहले रिस्पॉन्स होता है, मतलब थोड़ा बहुत आई कांटेक्ट भी होता है, बात बोलने से समझ जाता है, स्पीच भी उनके पास होता है। फिर जब डेढ़ दो साल उम्र हो जाता है, फिर धीरे धीरे अगर मतलब एक साल डेढ़ साल में बच्चे को बच्चा कॉपी भी करने लग जाता है। जो Virtual autism होता है, टाटा बाय बाय उस टाइप का, कुछ बोलने से स्माइल करना, जो उन्होंने बताया है। तो फिर एकदम से जब फ़ोन दिया, चार पाँच घंटा से ऊपर भी फ़ोन देखता था दिन में, तो फिर धीरे धीरे सारे ए, मतलब वो हो गया, उसका बोलना वोलना बंद हो गया, आई कांटेक्ट देना बंद हो गया, थोड़ा हाइपर हो गया, एक जगह में टिक के बैठता नहीं था, बोलाने से देखता नहीं था। तो फिर मेरा वीडियो फॉलो करने लग गई। बोल रहा है दीदी आपके वीडियो जब कॉन्फिडेंस के साथ आप बात बोलते हो, आपका वीडियो सुन के मैं पूरा रात आपका वीडियो देखा, उसके बाद दूसरा दिन सुबह उठ के मैं शुरू हो गया और कॉन्फिडेंस के साथ मैं भी काम करने लगा। और मुझे उन्होंने बोला है जो मुझे भगवान ने कोई नया रास्ता दिखाया, आपके ज़रिए से मुझे रास्ता मिल गया, तो आपका काम करके मेरा बच्चा इम्प्रूवमेंट कर लिया, तो उतना खुश हो गया। और उसका बात सुन के मुझे इतना खुशी हुई, मतलब मेरा दिल में सुकून मिला है। मैं दिल से दुआ करती हूँ हर एक पेरेंट्स काम करे, एक्टिविटी कराए और उनका बच्चा सच में ऐसे ठीक हो जाए। और अगर मेरे मैसेज मेरे को मैसेज करके बोले जो उनका बच्चा इम्प्रूवमेंट हो गया, तो इससे ज़्यादा खुशी मुझे और नहीं मिलेगा, क्योंकि मैं बहुत मेहनत किया, बहुत मेहनत करके अथर्वा को इस लेवल पे लाके अभी मेरा अथर्वा तो काफ़ी हद तक नॉर्मल हो गया, क्योंकि अथर्वा सीवियर Autism था। तो उसके बाद अभी दूसरे का बच्चे को भी फ़ायदा हो रहा है, दूसरा का बच्चा भी ठीक हो रहा है, इससे ज़्यादा खुशी मुझे और कुछ नहीं मिलने वाला है। तो मैं बहुत खुश हूँ जो मेरा वीडियो देख के लोगों को फ़ायदा हो रहा है और बच्चे को इम्प्रूवमेंट हो रहा है। और एक बच्चा तो ठीक हो गया, उसका मतलब पेरेंट्स बोल रहा है जो उनको बच्चे को कोई सर्टिफिकेट अभी नहीं बना है और मतलब कोई असेसमेंट नहीं किया, उन्होंने देख के बोला आपका बच्चा बिल्कुल ठीक है। तो एक खुशी की बात होता है। तो मुझे अभी लगता है Virtual autism अगर सच में बच्चा Virtual autism हो तो उनके साथ अगर दबा के काम कराए तो मुझे लगता है दो साल के अंदर उनका बच्चा डेढ़ साल काम करा के अगर ठीक हो गया, सारे बच्चे तो डेढ़ साल में नहीं हो सकता है। तो मैं ये मतलब ये सोच के मैं चलती हूँ, अगर किसी का बच्चा Virtual autism है तो दबा के अगर वो काम कराए तो डेढ़ साल के जगह तीन साल लगा लीजिए, तो तीन साल के अंदर मुझे तो लगता है उनका बच्चा बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। तो उसका बच्चे को मुझे देख के इतना खुशी हुआ, मेरे हर एक बातों का जवाब दिया, आई कांटेक्ट के साथ मेरे बातों का जवाब दिया, जो मैंने उम्मीद भी नहीं किया था। तो उनका बच्चा चार साल उम्र है, तो चार साढ़े चार साल इस टाइप का ही उम्र होगा। तो मैंने मतलब देख के मैं हैरान हो गया जे बाप रे, जो मैंने मेरा बच्चा जो दस साल में कर रहा है उनका बच्चा चार साल में कर रहा है। तो सोचो बच्चे में कितना इम्प्रूवमेंट हो गया, तो मुझे देख के ऐसे लगता है बच्चों में कोई दिक्कत था ही नहीं। तो मतलब मुझे ही पता लग रहा है जो कुछ दिक्कत था ही नहीं। तो एक छोटा बच्चा हो और उनके साथ दबा के एक्टिविटी कराए तो उनको बच्चा बहुत जल्दी इम्प्रूवमेंट कर सकता है, अगर बच्चा Virtual autism हो। और जो जन्मजात Autism होता है वो माइल्ड हो, मॉडरेट हो, सीवियर हो, तो उसमें मतलब ठीक होने में काफ़ी लंबा टाइम लग जाता है। सीवियर बच्चे को तो अनलिमिटेड टाइम लगता है और माइल्ड बच्चे को कम से कम चार पाँच साल लग जाता है अगर ठीक से काम कराए तो। वो डिपेंड करता है, बच्चों की इम्प्रूवमेंट डिपेंड करता है पेरेंट्स के ऊपर। पेरेंट्स जितना ज़्यादा टाइम देगा, जितना समझदारी से काम करेगा, जितना बच्चों को दिमाग में डालेगा, उतना ही उनका बच्चा इम्प्रूवमेंट करेगा। तो वो चार साल की बच्चा देख के मैं हैरान रह गई। चार साल दो महीना की होगा बच्चा। तो मैंने उनसे पूछा तो बोला चार साल दो महीना। तो मुझे मतलब ऐसे लग रहा है जो शॉक्ड है या तो झूठ बोल रहा है, उनका बच्चों में दिक्कत है, क्योंकि कोई एंगल से बातचीत, आई कांटेक्ट किसी से लगा ही नहीं मुझे जो उनको बच्चों में कोई दिक्कत था देख के। तो मुझे ऐसे लगा वो झूठ बोल रहा है, मेरे को इम्प्रेस कर रहा है। तो फिर बोल रहा है नहीं दीदी कसम से आपका वीडियो और आपका काम करके मेरे बच्चों में इम्प्रूवमेंट हुआ। तो ये Virtual autism का एक मतलब सक्सेसफुल स्टोरी मैं आपको बता दिया। तो उन्होंने मतलब YouTube में आना नहीं चाहता है, वीडियो शेयर करना नहीं चाहता है लोगों के साथ, तो किसी को अगर इच्छा ना हो तो उनको तो हम ज़बरदस्ती नहीं कर सकता है। तो फिर सुन के मुझे इतना खुशी हुआ, तो मैं सोचा मैं सारे पेरेंट्स के साथ शेयर करूँ जो बाकी पेरेंट्स को भी मतलब हिम्मत मिले जे काम करने से हमारा बच्चा ठीक हो सकता है, काफ़ी हद तक ठीक हो सकता है। लेकिन Virtual autism नॉर्मली हो जाता है। वो बच्चे को देख के मुझे लगता ही नहीं कोई एंगल से, मुझे लगता है एकदम परफेक्ट बच्चा है, झूठ बोल रहा है। लेकिन उन्होंने बोला उनका बच्चा Virtual autism असेसमेंट हुआ था। तो अभी मैं कॉन्फिडेंस के साथ कह सकती हूँ Virtual autism ठीक होने में कोई परेशानी नहीं है। उसका स्क्रीन टाइम बिल्कुल बंद कर दिया था, मतलब कोई भी रोना धोना कुछ भी करता था, उन्होंने बोला जो आपका बात फॉलो किया था, आपने बोला था बच्चा रो रहा है रोने दो, तो मैं जैसे बोलती हूँ ना जो रो रहा है रोने दो, रोने से कुछ नहीं होता है, तो वो रोने देती थी, लेकिन स्क्रीन टाइम नहीं देती थी, बिल्कुल नहीं कोई। और उन लोग अमीर आदमी है, फिर भी टीवी से या फ़ोन से कुछ पढ़ाई का एजुकेशन की कोई भी काम नहीं कराया, सारे जो कुछ भी कराया रियल काम कराया। तो उनका बच्चा इसलिए फ़ोन नहीं देखा तो बिल्कुल ठीक हो गया। तो Virtual autism का जो पेरेंट्स है आप लोग भी दबा के कराइए, आपका बच्चा, उनका बच्चा डेढ़ साल में ठीक हो गया, आपका बच्चा तीन साल में ठीक होगा, लेकिन ठीक हो जाएगा, तो टेंशन नहीं करना। और एक पेरेंट्स का बात है, वो रहता है उत्तराखंड, तो वो पेरेंट्स भी आया था, वो आया था एक महीना पहले, तो मतलब एक महीना पहले मेरे साथ मिला था, आया एक साल हो गया दिल्ली में। तो उनको बच्चों को जब प्रॉब्लम था तो उन्होंने उत्तराखंड में अच्छा थेरेपिस्ट नहीं मिला, तो वो दिल्ली में आया थेरेपी कराने के लिए। तो थेरेपी कराने के लिए आया तो नोएडा में और दिल्ली में कोई जगह पर उन्होंने थेरेपी कराया। तो एक थेरेपिस्ट से ऑक्यूपेशन थेरेपी कराया, आ, मतलब नौ महीना थेरेपी कराया उनके पास। तो नौ महीना के बाद वो पेरेंट्स भी स्कूल के सामने ही मिला था, उन्होंने भी ए, मतलब मेरे को मेल किया था जे हम दिल्ली में आया, तो उन लोग घर जाने से एक दिन पहले ही मेरे साथ मिला था। तो बोल रहे मैम जब हम दिल्ली आया और हमारा बच्चे का थेरेपी एक साल से दिल्ली में हुआ, तो अभी हम एक दिन पहले हम जाएंगे अपना घर, तो आपसे मिलना चाहता है। तो मैंने अपना कॉन्टैक्ट नंबर दिया, मेल किया था, और फिर स्कूल के टाइम अथर्वा को स्कूल के सामने उनको टाइम दिया। तो फिर उन्होंने अथर्वा से अथर्वा के साथ नहीं मिल पाया, उन्होंने गाड़ी के अंदर बैठा हुआ था और मैं गेट पे खड़ा थी और मैंने फ़ोन किया था, उनका फ़ोन बैग में था। तो फिर अथर्वा की स्कूल का टाइम हो गया, अथर्वा एक बजे तक स्कूल के अंदर चला गया। उसके बाद उन्होंने मेरा मिस कॉल देख के फिर आ गया। तो आके फिर उनका बच्चा देखा, देख के देखा थोड़ा सा हाइपर था उनका बच्चा, लेकिन बात बोलने से समझता था। ऐसे नहीं है जो बिल्कुल सीवियर या मतलब नहीं बोलेगा, जो उसका मम्मी बोल रहे थे तो बात फॉलो कर रही थी। और सीवियर था थोड़ा सा, मतलब एक जगह पे टिक के नहीं बैठ रहा है, इधर उधर जा रहा है। तो उसको पापा ने हाथ पकड़ के मेरे साथ मिलाया, हेलो कराया, आई कांटेक्ट भी मेरे साथ जब बोला था, थोड़ा बहुत आई कांटेक्ट भी दिया था। वो बच्चा भी चार साल की थी। तो उसके बाद उनका पेरेंट्स से मेरा बात हुआ, तो पेरेंट्स एक घंटा बैठ के मेरे साथ बात किया। तो उन्होंने बोला है जे नौ महीना ऑक्यूपेशन थेरेपिस्ट के पास थेरेपी कराया, तो जब छः महीना उनका थेरेपी हो गया ऑक्यूपेशन थेरेपिस्ट के पास, तो दिवाली का पहले वाला दिन ऑक्यूपेशन थेरेपिस्ट ने उसको बोल दिया आपका बच्चा Autism है, तो Autism बच्चा बोलता नहीं है। और उन्होंने क्या किया था, मेरे चैनल उत्तराखंड में बैठ के मेरा चैनल उन्होंने देखा था और फॉलो किया था। लेकिन जब दिल्ली आया था उन्होंने सामान अपना साथ लेके नहीं आ पाया, थेरेपी सेंटर से थेरेपी कराया तो घर पे ज़्यादा काम नहीं करा पाया, जिम बॉल कुछ लेके नहीं आया था। लेकिन फिर उन्होंने ऑक्यूपेशन थेरेपिस्ट को मेरा वीडियो दिखाया और लिंक दिया। फिर ऑक्यूपेशन थेरेपिस्ट ने बोला सीवियर बच्चा इस लेवल पे आ गया तो ये तो मतलब एकदम से शॉक होने वाला बात है। तो वो ऑक्यूपेशन थेरेपिस्ट फिर मेरा वीडियो देख के उन पेरेंट्स को बोला है अगर ये बच्चा बोल रहा है तो आपका बच्चा भी बोलेगा। उसका पहले छः महीना थेरेपी के बाद ऑक्यूपेशन थेरेपिस्ट ने बोल दिया था Autism बच्चा को भी बोल नहीं सकता है। तो ऐसे होता है जिन जिसको जिसका बच्चा Autism है तो आप लोग ही सोचिए, ऐसे हो सकता है जो हर एक बच्चा बोल सकता है जो कोई कोई बच्चा नॉन वर्बल रहता है। तो ये बहुत सारे बच्चा मैंने भी देखा, मतलब नॉन वर्बल रहता है। तो नॉन वर्बल रहता है इसका मतलब ये नहीं है, हम ये नहीं टैग लगा सकते, ये नहीं बोल सकता है जो Autism बच्चा इम्प्रूवमेंट नहीं कर सकता है और बोल नहीं सकता है, ये तो बिल्कुल गलत बात है ना। तो फिर उन्होंने जब मेरा वीडियो दिखाया तो उनको तो वो मतलब पेरेंट्स ने मुझे बोला जी दीदी आपका वीडियो देख के मेरे ऑक्यूपेशन थेरेपिस्ट के अंदर कॉन्फिडेंस आ गया और उनका सेंटर में जितना पेरेंट्स आता है सबके साथ उन्होंने मेरा लिंक शेयर किया और सबको उन्होंने बोलने लग गई अगर ये बच्चा ठीक हो सकता है, ये बच्चा इस लेवल पे आ गया तो आप लोग भी काम करते रहिए, इनका वीडियो फॉलो करिए तो आपका बच्चा भी ज़रूर इम्प्रूवमेंट करेगा, Autism बच्चा भी बोल सकता है। तो एक थेरेपिस्ट होके पेरेंट्स को ऐसे हिम्मत देने के वजह से अगर छः महीना थेरेपी कराने के बाद अगर बोल दे आपका बच्चा बोल नहीं सकता है, तो एक मतलब पेरेंट्स को वहाँ पर हिम्मत कहाँ से आए? क्योंकि हम जैसे पेरेंट्स को तो कोई वो ही नहीं होता है ना, आइडिया ही नहीं होता है हम क्या करें। अगर उसके ऊपर से अगर थेरेपिस्ट जिसके भरोसा में हम चलता है, जिसके पास हम बच्चे लेके जाता है, अगर वही बोल दे जे Autism बच्चा कोई बोल नहीं सकता, आपका बच्चा को भी इम्प्रूवमेंट नहीं कर सकता है, तो उसके बाद अब पेरेंट्स को कुछ बोलने का शब्द नहीं रहता है। लेकिन वो पेरेंट्स एक साल से मेरा वीडियो देखा है और एक साल के साल से वो दिल्ली में है और मेरा वीडियो रोज़ देखता है, तो देख के फिर उन्होंने उनके अंदर कॉन्फिडेंस आया, फिर मेरा वीडियो देखा के बोला अगर इसका बच्चा बोल सकता है तो मेरा बच्चा क्यों नहीं। उसके बाद जब उन्होंने डिटेल्स मुझे ऐसे बताया तो मैंने उनको हिम्मत दिया जब आप परेशान मत हो, बस काम करो, आप अपना टाइम पूरा टाइम लगा दो, आपका बच्चा आ, मतलब वो नहीं है, सीवियर नहीं है आपका बच्चा, देख के आपको मतलब ऐसे लगता है थोड़ा हाइपर है, अगर हाइपर काम डाउन हो जाए, अटेंशन आ जाए, आपका बच्चा भी बहुत आगे जाएगा। तो हाइपर एक्टिविटी काम डाउन करने के लिए मेरे चैनल पे जितना हाइपर एक्टिविटी है वो करना है, जैसे जैसे मैं बताती हूँ ऐसे करना है। और बाकी जैसे पार्क लेके जाओ, साइकिलिंग कराओ और जिम वाले एक्सरसाइज वो तो सब कुछ कराना ही है। occupational therapy का जितना एक्टिविटी है वेस्टिबुलर की। तो उन्होंने बोला दीदी अभी मैं कल घर जाऊंगी, घर जाके मैं पूरा जी जान लगा दूंगी अपना बच्चों के साथ काम कराने के लिए। तो पेरेंट्स ऐसे है। तो एक टाइम था अथर्वा को भी थेरेपिस्ट ने देख के बोला था, जब दूसरे माइल्ड बच्चा देख के जब मेरा क्वेश्चन आता था उनका बच्चा बोल रहा है तो मेरा बच्चा को भी बोलेगा, तो मुझे भी ऐसे आंसर सुनने पड़ता था जो वो माइल्ड बच्चा था तो वो बोल लेता है, सीवियर बच्चा है अथर्वा तो पता नहीं वो बोल पाएगा क्या नहीं पाएगा, इसका कोई गारंटी नहीं है, सीवियर बच्चा ज़्यादा इम्प्रूवमेंट नहीं करता है। तो उन्होंने ऐसे नहीं बोला था मुझे जो सीवियर बच्चा कोई बोलता नहीं है, उन्होंने ऐसे बोला था जो वो माइल्ड बच्चा था इसलिए वो बहुत जल्दी सीख जाता है, अथर्वा सीवियर है, पता नहीं अथर्वा कहाँ तक इम्प्रूवमेंट करेगा, सीवियर बच्चा ज़्यादा इम्प्रूवमेंट नहीं करता है।
अगर कुछ सीखे तो आपके ऊपर डिपेंड करेगा आप कहाँ क्या क्या सिखा सकते हो। तो मैं उस टाइम वो बात अपना मतलब पल्लू में गिट्टी बांध के रखा था और मैं अपना जीजान लगा दिया था, तो मेरा बच्चा काफ़ी नॉर्मल हो गया, 80% नॉर्मल हो गया मेरा बच्चा। तो बाकी पेरेंट्स का बच्चा भी नॉर्मल हो रहा है, ठीक हो रहा है, तो बहुत खुश हूँ मैं। तो thank you so much parents, आप लोग ऐसे प्यार देते रहिए और मेरा वीडियो फॉलो कीजिए, एक्टिविटी कराइए, तो हर एक पेरेंट्स का बच्चा इम्प्रूवमेंट कर सकता है। किसी की बातों में ध्यान नहीं देना। अगर कोई बोले जे Autism बच्चा को भी इम्प्रूवमेंट नहीं करता है, कोई भी ठीक नहीं होता है, ठीक होने का मतलब क्या है, डॉक्टर इंजीनियर बनना नहीं है, अपना लाइफ की काम खुद कर ले, पढ़ाई लिखाई कर ले, अपना लाइफ की जो काम होता है ए टू जेड अपना मतलब किसी के भरोसा में ना जिए, अपने आप सब कुछ कर ले, यही मैं कहती हूँ। मतलब नॉर्मल होने की और आ, मतलब 100% ठीक होने की एक सीवियर बच्चे के लिए। माइल्ड बच्चा तो ठीक हो जाता है, तो आप लोग करते रहिए। अभी अथर्वा जितना ठीक हो गया तो आप लोग देखते ही हो, तो मैं आशा रखती हूँ अथर्वा 20 साल तक और भी ठीक हो जाएगा। तो आप लोग दुआ कीजिए हर एक बच्चे के लिए, सिर्फ अथर्वा के लिए नहीं, हर एक वो बच्चे के लिए, स्पेशल बच्चे के लिए आप लोग दुआ कीजिए सबका बच्चा नॉर्मल लाइफ में आ जाए, सबका बच्चा ठीक हो जाए और हम पेरेंट्स ऐसे हेल्दी रहे, सुस्त रहे, बच्चे को टाइम दे और भगवान हमें हिम्मत दे। तो ऐसे ही करते रहिए आप लोग और हमें ऐसे प्यार देते रहिए और अथर्वा को सपोर्ट करते रहिए। तो आज यहाँ तक, नेक्स्ट वीडियो में न्यू एक्टिविटी के साथ फिर आप लोग के साथ मिलती हूँ। Tata, bye bye, thank you so much.